आज हम लोग आपकी कक्षा दस में कवि बिहारी लाल जी द्वारा रचित भक्ति शीर्षक के सातवें पद्यांश का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या, काव्य सौंदर्य और इस पद्यांश पर आधारित आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग हमेशा की तरह इस पद्यांश में जितने भी शब्द आए हुए हैं, जितने भी शब्द आए हुए हैं, पहले इन सभी शब्दों का सरल अर्थ जानेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखेंगे। देखिए, वैसे तो आपको पता है कि मैंने कक्षा दस के सभी पाठों की व्याख्या अपने चैनल पर अपलोड कर दी है और यदि आप उनको देखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल की प्लेलिस्ट पर जा कर के बहुत आसानी से देख सकते हैं। एक चीज़ और देखिए, मेरा ही एक दूसरा चैनल है, उसका नाम है टेन बोर्ड। मैंने उसमें अनिवार्य संस्कृत और गद्यांश पर आधारित आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों को हल करना सिखाया है और भी बहुत कुछ है, तो एक बार आप इस चैनल को भी चाहें तो सर्च करके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग अपने पद्यांश पर आते हैं और पहले सभी शब्दों का सरल अर्थ देख लेते हैं। जप, जप का मतलब जपना, जो आप ईश्वर का नाम जपते हैं तो जपना। माला, माला मतलब माला फेरना। देखिए, जब कोई पूजा करता है तो माला फेरता है, राम राम कृष्ण कृष्ण करते हुए, तो माला मतलब माला फेरना। छापा तिलक, दोनों सरल है, ऐसे ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लोग अपने माथे पर छापा लगाते हैं, तिलक लगाते हैं, तो ऐसे ही रहेगा। सरैन, देखिए सरैन का मतलब होता है नहीं बनेगा या पूरा नहीं होगा, नहीं बनेगा या पूरा नहीं होगा। क्या? एकौ काम, एक भी काम, एकौ काम, एक भी काम। मन कांचय, देखिए मन कांचय मतलब कच्चा मन, मन कांचय मतलब कच्चा मन। कच्चा मन का मतलब है कि वो मन जिसको भगवान पर भरोसा ही ना हो, भगवान पर विश्वास ही ना हो। तो आप व्याख्या में कच्चा मन कह के ही व्याख्या कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। नाचे, नाचे मतलब यहाँ पर नाचे का मतलब होता है भटकना, भटकेगा। वृथा, वृथा माने व्यर्थ में, वृथा माने व्यर्थ में। तो नाचे वृथा को हम पलट के बोलेंगे तो हो जाएगा व्यर्थ में ही भटकेगा, व्यर्थ में ही भटकेगा।
सांचे, सांचे मतलब सच्चा या सच्ची, सच्चे जैसा वाक्य हमारा मांगेगा। रांचे, रांचे का मतलब होता है प्रसन्न होना या अनुरक्त होना, प्रसन्न होना या अनुरक्त होना, जो आपको अच्छा लगे एक बोल दीजिए। राम ईश्वर का नाम है तो ऐसे ही रहेगा, ठीक है। तो सभी शब्दों का सरल अर्थ हो गया। अब हम लोगों को इस पद्यांश की व्याख्या सीखनी है, लेकिन इसकी व्याख्या को सीखने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसका संदर्भ और प्रसंग लिख लेते हैं, फिर उसके बाद इसकी व्याख्या को सीखेंगे, क्योंकि कभी-कभी आपके पेपर में संदर्भ और प्रसंग लिखने के लिए भी आ जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग संदर्भ लिख लेते हैं। आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित भक्ति शीर्षक से उद्धृत है। इसके रचयिता बिहारी लाल जी हैं। यह पद्यांश उनके प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ बिहारी सतसई से लिया गया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। चलिए अब प्रसंग भी लिख लेते हैं। तो आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने बताया है कि ईश्वर बाह्य आडंबर से नहीं अपितु सच्ची भक्ति से प्रसन्न होते हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखते हैं। तो कवि कहते हैं, जप माला छापा तिलक सरै न एकौ काम, मन कांचे नाचे वृथा सांचे रांचे राम। प्रस्तुत पद्यांश में, या आप चाहें तो कह सकते हैं प्रस्तुत दोहे में, जो आपको अच्छा लगे एक लिख लीजिए। देखिए ये जो बिहारी लाल जी का भक्ति है, इसमें जितने भी छंद दिए गए हैं ये सब दोहा हैं, इसलिए आप इस पाठ में कह सकते हैं प्रस्तुत दोहे में, लेकिन आप चाहें तो इसको भी पद्यांश कह सकते हैं, इसलिए मैं इसको भी पद्यांश ही लिखूंगा, ठीक है। तो चलिए एक बार फिर से सुनिए। प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी मनुष्यों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे मनुष्य, तू चाहे जितना ईश्वर का नाम। अब आ जाइए पद्यांश पर।
ईश्वर का नाम जप ले, कामा है तो कामा लगा देंगे। ईश्वर का नाम जप ले, माला फेर ले, अपने माथे पर छापा और तिलक लगा ले, किंतु तेरा, इतना वाक्य पूरा करने के लिए जोड़ दीजिए अपने से, किंतु तेरा एक भी काम, एकौ काम, किंतु तेरा एक भी काम तब तक, ये भी जोड़ना है, तब तक पूरा नहीं होगा, सरै न पूरा नहीं होगा, तेरा एक भी काम तब तक पूरा नहीं होगा जब तक तेरा कच्चा मन, मन कहाँ है पलट दीजिए, जब तक तेरा कच्चा मन व्यर्थ में, वृथा व्यर्थ में इधर उधर भटकेगा, नाचे इधर उधर भटकेगा, क्योंकि राम तो राम, क्योंकि राम तो सच्ची भक्ति से ही सांचे, सच्ची भक्ति से ही प्रसन्न होते हैं, रांचे प्रसन्न होते हैं, या आप लिख सकते हैं अनुरक्त, अनुरक्त होते हैं, क्योंकि राम तो सच्ची भक्ति से ही अनुरक्त होते हैं, प्रसन्न होते हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए एक बार फिर से इन दोनों लाइन की व्याख्या को सीखते हैं, लेकिन पहले इन दोनों लाइन का भाव आप मेरे शब्दों में सुन लीजिए तो व्याख्या और आसान हो जाएगी। देखिए, इस पद्यांश में जो कवि बिहारी जी हैं वो मनुष्यों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे मनुष्य, तू चाहे जितना ईश्वर का नाम जप ले, तू चाहे जितना ईश्वर के नाम की माला फेर ले, तू चाहे जितना अपने माथे पर छापा और तिलक लगा ले, यानी तू चाहे जितना बाह्य आडंबर कर ले, बाह्य ढकोसला कर ले, लेकिन तेरा एक भी काम तब तक पूरा नहीं होगा, तब तक नहीं बनेगा जब तक ये जो तेरा कच्चा मन है वो व्यर्थ में ही इधर उधर भटकता रहेगा। क्योंकि जो राम हैं, जो ईश्वर हैं, वो सच्ची भक्ति से ही प्रसन्न होते हैं, अनुरक्त होते हैं। बस यही बात आपको लिखनी है। तो चलिए एक बार फिर से हम लोग लाइन के माध्यम से इसकी व्याख्या को सीखते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैंने बताया है, आप थोड़ा सा पहले अपनी तरफ से जोड़ेंगे। क्या जोड़ेंगे ध्यान से सुनिए। तो सबसे पहले हम लोग व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले थोड़ा सा लिख लेंगे। क्या लिखेंगे एक बार फिर ध्यान से सुनिए। प्रस्तुत पद्यांश में कवि बिहारी जी मनुष्यों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे मनुष्य, तू चाहे जितना ईश्वर का नाम। अब आ जाइए पद्यांश पर।
ईश्वर का नाम जप ले, माला फेर ले, अपने माथे पर छापा और तिलक लगा ले, किंतु तेरा एक भी काम तब तक पूरा नहीं होगा जब तक तेरा कच्चा मन व्यर्थ में ही इधर उधर भटकेगा, क्योंकि राम तो सच्ची भक्ति से ही प्रसन्न होते हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा इसका काव्य सौंदर्य और इस पर आधारित प्रश्नों को हल करना सीखते हैं, लेकिन पहले हम लोग थोड़ा सा काव्य सौंदर्य देख लेते हैं। तो देखिए, यदि इस पद्यांश में रस की बात की जाए तो इसमें शांत रस है। यदि छंद की बात करें तो ये दोहा छंद है। हम लोगों ने पहले ही इसको देखा है कि दोहा है, आप इसकी मात्राएं गिन के पता कर सकते हैं, ठीक है। यदि अलंकार की बात करें तो इसमें एकमात्र अलंकार अनुप्रास है। कहाँ पर है, चलिए हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं तो भूलेगा नहीं। देखिए, जब यहाँ पर आप देखते हैं कांचय नाचय में यहाँ भी च वर्ण आया है अंत में, यहाँ भी च वर्ण आया है। उसी तरह से देखिए रांचे राम में यहाँ पहले र आया है, यहाँ भी शब्द में पहले र आया है। तो इस दो जगह हमको अनुप्रास अलंकार दिखाई दे रहा है। चलिए आगे देखते हैं। यदि हम लोग इस पद्यांश के भाषा की बात करें तो भाषा इसकी ब्रज है, शैली इसकी मुक्तक है। मुक्त मुक्तक का मतलब कि प्रत्येक दोहा अपना स्वतंत्र अर्थ रखता है, इसका दूसरे से कोई मतलब नहीं है। यदि गुण की बात करें तो इसमें प्रसाद गुण है, ठीक है। काव्य सौंदर्य हो गया। चलिए अब हम लोग इस पर आधारित प्रश्नों को हल करना सीखते हैं। ध्यान रहे, जो भी पद्यांश आपके पेपर में रहेगा उसके नीचे तीन प्रश्न रहेंगे और आपको प्रश्न पढ़ के और पद्यांश के आधार पर ही उसका उत्तर लिखना होता है। एक चीज़ यहाँ पर देखिए, मैंने प्रश्न को यहाँ सामने लिखा हुआ है ताकि आपको उत्तर अच्छे से समझ में आए। आपको बोर्ड की कॉपी में प्रश्न नहीं लिखना होता है, सीधे सीधे आप नंबरिंग करेंगे और उत्तर लिख देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्रश्न आपके सामने रहेगा तो समझ में आएगा, तो मैंने सामने लिखा हुआ है। तो चलिए देखिए पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न आपसे कह रहा है प्रस्तुत पद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो चलिए हम लोग संदर्भ लिखते हैं। आप उत्तर डालेंगे, संदर्भ हेडिंग डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के काव्य खंड में संकलित भक्ति शीर्षक से उद्धृत है।
इसके रचयिता बिहारी लाल जी हैं। यह पद्यांश उनके प्रसिद्ध काव्य ग्रंथ बिहारी सतसई से लिया गया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका पहला प्रश्न पूरा हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान क्या देना है, अगर प्रश्न में संदर्भ पूछता है तो आप किताब का नाम, शीर्षक का नाम यानी जो पाठ का शीर्षक है उसका नाम, कवि का नाम और ये जो शीर्षक लिया गया है किस किताब से लिया गया है उसके नाम को आप काले रंग की पेन से लिखिएगा और सिंगल इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखिएगा। ठीक है, पहला प्रश्न पूरा हुआ। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, माला जपने और तिलक लगाने से क्या नहीं होता। देखिए व्याख्या में मैंने बताया था कि माला जपने से, तिलक लगाने से सरै न एक काम, एक भी काम पूरा नहीं होता। तो कैसे लिखेंगे, देखिए माला जपने और तिलक लगाने से अर्थात बाह्य आडंबर करने से एक भी कार्य पूरा नहीं होता है, क्योंकि राम तो सच्ची भक्ति से प्रसन्न होते हैं। और दूसरा उत्तर भी पूरा हो जाएगा। चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं। देखिए तीसरा प्रश्न है, प्रस्तुत पद्यांश में कौन सा अलंकार है। तो देखिए मैंने आपको बताया था, आप उत्तर डालेंगे और लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश में कांचे नाचे। देखिए च, इसके अंत में च, इसके अंत में च, च वर्ण की पुनरावृत्ति और रांचे राम में र और र वर्ण की पुनरावृत्ति होने के कारण अनुप्रास अलंकार है। यहाँ मैं एक चीज़ आपको बता दूं, आपको चार प्रश्न दिख रहा होगा लेकिन तीन ही आएगा। देखिए अगर ये वाला आ गया, अगर ये आ गया तो ये नहीं आएगा, और ये आ गया तो फिर ये नहीं आएगा, लेकिन जो व्याख्या होती है और संदर्भ वो दो जरूर आते हैं। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए इसीलिए जानते हैं मैंने यहाँ पे तीन ही डाला है, चार नहीं डाला है। अब अगला है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो चलिए देखते हैं पहले रेखांकित अंश है कहाँ पर। तो देखिए आपको दिखाई दे रहा है कि दोनों लाइन के नीचे रेखा खींची गई है। अगर एक लाइन के नीचे रेखा होती तो एक ही की खींचते, क्योंकि एक ही की व्याख्या करते, लेकिन दोनों लाइन के नीचे रेखा है तो दोनों की व्याख्या करेंगे। कैसे करेंगे, जैसे देखिए मैंने बताया है वैसे ही करेंगे, लेकिन यहाँ पर ध्यान क्या देना वो चीज़ जरा सा समझिए। देखिए जब मैंने आपको व्याख्या बताई थी तो मैंने कहा था प्रस्तुत पद्यांश में, लेकिन दोनों लाइन की व्याख्या हम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पद्यांश नहीं लिखेंगे। क्यों? क्योंकि प्रश्न क्या है रेखांकित अंश की व्याख्या, तो हम लोग कहेंगे प्रस्तुत रेखांकित अंश में। ये चीज़ आपको ध्यान देना है, यहाँ पर प्रस्तुत पद्यांश नहीं लिखेंगे क्योंकि प्रश्न रेखांकित अंश कह रहा है। ठीक है, तो चलिए अब देखते हैं, जैसे मैंने बताया है वैसे मैंने लिखा है। प्रस्तुत रेखांकित अंश में कवि बिहारी जी मनुष्यों को संबोधित करते हुए कहते हैं कि हे मनुष्य, तू चाहे जितना ईश्वर का नाम जप ले, माला फेर ले, छापा और तिलक लगा ले, किंतु तेरा एक भी काम तब तक पूरा नहीं होगा जब तक तेरा यह कच्चा मन व्यर्थ में भटकता रहेगा, क्योंकि राम तो सच्ची भक्ति से प्रसन्न होते हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी।